Hello Everyone, आज के वीडियो में मैं लाया हूँ, ये एक Realme का Bluetooth है और इस Bluetooth में प्रॉब्लम ये speaker में हो चुका है क्योंकि इस speaker जो है, इसके wire जो है, इस तरह से देखे, मुरे रहने के कारण यहाँ से इसके wire break हो चुका है, जब मैं इस तरह से rotate करता हूँ तो यह speaker work करती है तो मैं आपको यहाँ पर इसे repair करके दिखाऊँगा repair करना बिल्कुल असान है यहाँ से इन दोनों भाग को अलग कर ले इसके बाद मैं आपको repair करके दिखाऊँगा आप मेरे साथ इस वीडियो के last तक बने रहें अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन और पर क्लिक कर दे इसे ही electronic से related वीडियो देखने के लिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते है तो देख सकते हैं फ्रेंड मैं यहां पर इस सब्सक्राइब को अलग करूँगा इसे अलग करने के लिए आपको एक चोटी से अस्क्रूडराइवर की हेल्प लेने होगी इसी से यह अलग हो जाएगी बट यहां पर हौल करना होगा और इस haul करने के बाद ही मैं देखें कि ये tester के help से इसे मैं बिलकुल अलग करूँगा आscrew driver की help से आपको अलग करना होता है तो मैं इसे बिलकुल अलग कर लूँगा और जैसे देख सकते हैं कि ये अलग भी हो चुकी है इस तरह से अलग कर लें इसके बाद इसमें आपको speaker मिलेगी और साथ में magnet होती है तो वो भी आपको देखने को मिलेगा जैसे ये speaker के दो wire जो देख रहा है तो यही दोनों wire में problem है तो मैं यहाँ पर पहले ये speaker को अलग कर लूँगा हो चुकी थी तो उस wire को आपको कट करके अलग करना होगा तो देखें जब मैं wire को इस तरह से निकालता हूं तो देख सकते हैं कि ये wire को पहले मैं यहाँ पर जला करके इसकी सोची continuity में check कर लिया था अब देखें कि ये बिल्कुल ओके नहीं था तो मैं यहाँ पर देखें कि जो problem आ चुकी थी ये देखें wire यहाँ पर मुरने के बाद कट गई थी तो इस wire को मैं कट करके हटा दूँगा और ये wire को यहाँ से निकाल करके इसके बाद उपर के जो cover है इन सारे cover को आपको एक blade की help से ये हटाना होगा क्योंकि ये cover काफी smooth होती है तो इसे अच्छी तरीके से हटा लें इसके बाद आपको दो wire प्लस दो यहाँ पर धागे दिखने को मिलेगा ये दागे जो होती है ये डेसम की होती है इससे क्या होता है कि आपका ये earphone जो है यहाँ से break ना हो इसमें मजबूती मिल जाती है इसलिए इसका यूज किया जाता है तो आप देखें कि मैं इस hall में इसे कर लिया हूँ और फिर मैं यहाँ पर इस wire को जलाओंगा तो जलाने के बाद अब देखें कि ये बिल्कुल अच्छी तरीके से हो चुकिए तो चलिए अब आरी आइस के उपर के जो भी कभर लगा हुआ उसे हटा दिया मैं बिलेट की हेल्फ से अब मैं यहाँ पर इसमें थोड़ा सा सुल्डर करूँगा तो पहले मैं यह speaker के connection जो देख रहा है यह देखें और यहाँ side में जो जिस तरह से खुलने के बाद हो चुकी थी तो उसे मैं बिल्कुल अच्छी से save कर लिया हूँ ताकि जब मैं इसे बैठा हूँ तो यह अच्छी तरीके से बैठ जाए थोड़ा सा gaping होगा क्योंकि repair होने के बाद जो screwdriver की help से थोड़ी सी hard type की जो बन जाती है वो रह जाती है तो अब देखें कि इसके cover को मैं लगा रहा हूँ इसके बाद दो wire आईगी तो इन दोनों wire को आपको solder करना है पहले मैं जिरासा यहां पर paste लगा लूँगा speaker में दोनों side में मैं paste लगा लिया हूँ paste लगाने से क्या होगे कि solder जो है काफी अच्छी होती है तो paste लगा लिया इन दोनों wire में भी मैं हलके हलके paste लगा लिया इसे मैं solder कर दे रहा हूँ अब देखें कि यह बिल्कुल के है तो चलिए अब मैं यहां पर यह फैवी क्यूब का यूज करके इसे चिपका लोगा क्यूंकि चिपकाना बहुत ही आवस्तेक है नहीं तो फिर यह problem आ जाईगी तो अब देखें यह बिल्कुल अच्छी चिपक चुकी है इसके उपर के cap को भी मैं लगा दूगा और इसके बाद यह यूज करने के लिए बिल्कुल okay हो चुकी है यह जो ए अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं अभी तक के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी लाओंगा तो वीडियो देखने के लिए थैंक्यू